तो hello student, welcome back to my channel Samrat academy. तो दोस्तों मेरा नाम आकाश और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि इस वीडियो में बात करने वाले हैं क्लास 10th math के जो द्विघात समीकरण चैप्टर है तीसरा, उसके सभी के महत्वपूर्ण प्रश्न एक ही वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और इससे पहले हमने वास्तविक संख्या का महत्वपूर्ण एक ही वीडियो में बना रखा है और आपके दो चर वाले रैखिक समीकरण भी समाप्त कर दिया है, बहुपद तो आपके चैप्टर से है ही नहीं। इसके बाद आपका बच जाता है द्विघात समीकरण। तो द्विघात समीकरण सभी महत्वपूर्ण प्रश्न एक ही वीडियो में कंसेप्ट वाइज आप लोगों को मैं क्लियर करने वाला हूं और ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेते हैं तो सारे महत्वपूर्ण प्रश्न क्लियर हो जाएंगे एक ही वीडियो में आप लोगों के, ठीक है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि हमने वीडियो पर रखा है पाँच सौ टारगेट लाइक, कितने पाँच सौ का टारगेट लाइक रखा है। I hope आप इसको जरूर से पूरा कराएंगे और सभी महत्वपूर्ण दो हज़ार बाईस board exam में जो भी पूछा जाएगा आपके इस चैप्टर से, अगर इस चैप्टर शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेते हैं तो इस चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे सबको आप आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं द्विघात समीकरण स्टार्ट करूंगा। देखिए द्विघात समीकरण का हल, जब भी द्विघात समीकरण को हम कितने तरीके से हल कर सकते हैं तो तीन तरीके से। पहला आपका जो है वो समीकरण बनाकर, और दूसरा जो आपका है वो पूर्ण वर्ग बनाकर, और तीसरा जो है आप लोगों का वो द्विघाती सूत्र से, ठीक है। तो ये तो हम लोग देखेंगे कि समीकरण का हल किस तरीके से किया जाता है। तीनों विधि देखेंगे कि समीकरण बना के कैसे करते हैं, पूर्ण वर्ग बना के कैसे करते हैं, सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट पूर्ण वर्ग बना के और द्विघाती सूत्र से, ठीक है। तो ऐसे तीनों तरीके से देता है कि पूछ देगा इस समीकरण को समीकरण बनाकर हल कीजिए, पूर्ण वर्ग बनाकर हल कीजिए, द्विघाती सूत्र से हल कीजिए, ठीक है। ये हम लोग आगे देखेंगे। लेकिन सबसे पहले आप लोगों को क्या देखना होगा कि द्विघात समीकरण जो है, द्विघात समीकरण से क्वेश्चन आपका पहला टाइप इस तरह पूछेगा कि जांच कीजिए कि क्या क्या निम्न द्विघात समीकरण है। मतलब आपको बताना पड़ेगा कि जो दो तीन चीज़ दे देगा, देखिए आप समीकरण दे दिया एक दो तीन, तीन दिया ना, अब इसको आपको बताना है कि इसमें से कौन द्विघात समीकरण है। तो द्विघात समीकरण किसे कहते हैं, इसका स्ट्रक्चर आपको मालूम होना चाहिए। तो द्विघात समीकरण का स्ट्रक्चर होता है कि ए एक्स स्क्वायर और प्लस के बी एक्स और प्लस सी बराबर जीरो, ठीक है। ए एक्स स्क्वायर और प्लस के बी एक्स प्लस सी बराबर जीरो होता है। अगर इस स्ट्रक्चर पे आएगा तो समझ लीजिए आप लोगों का कि द्विघात समीकरण है, A X square plus B X plus C बराबर जीरो, ठीक है। तो चलिए आपको पहले पूछेगा कि जांच कीजिए कि क्या क्या मतलब जांच कीजिए कि क्या निम्न द्विघात समीकरण है, इनमें से कौन से द्विघात समीकरण है। तो देखिए पहला पार्ट हम सॉल्व करके बता रहे हैं कि द्विघात समीकरण है या नहीं। जैसे मैं दिया है आपका कि यक्स प्लस एक का दिया यहाँ पे होल स्क्वायर और बराबर यहाँ पर लिखा है दो कोष्टक में यक्स माइनस तीन का दो और कोष्टक में एक्स माइनस तीन, ठीक है। अब इसको हमें बताना है कि ये द्विघात समीकरण है या नहीं। तो पहले इसको हमें क्या करना पड़ेगा, हल करना पड़ेगा। ये आपका ए प्लस बी की होल स्क्वायर टूट जाएगा, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब कि एक्स का square plus B square, B square मतलब एक का स्क्वायर और प्लस टू ए, ए मतलब एक्स और बी मतलब एक, ठीक है। तो इसमें हमने तोड़ दिया बराबर, इसको तोड़ेंगे तो दो को गुणा एक्स में करेंगे तो दो एक्स माइनस दो तिहाई छः, ठीक है।
अभी हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर और प्लस एक का स्क्वायर एक और प्लस दो गुणा एक्स एक्स, दो को गुणा एक्स में करेंगे तो दो एक्स और दो एक्स गुणा एक्स में करेंगे तो दो ही एक्स आने वाला है, बराबर ये हो जाएगा दो एक्स माइनस क्या हो गया छः हो गया, ठीक है। इधर दो एक्स इधर दो एक्स कैंसिल हो जाएगा, बच जाएगा आपका एक्स स्क्वायर और प्लस एक और माइनस छः इधर आएगा तो प्लस छः बराबर जीरो, तो एक्स स्क्वायर और प्लस छः एक्स सात बराबर जीरो, ठीक है। तो देखिए इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ एक्स स्क्वायर प्लस, यहाँ पे एक्स का गुणांक नहीं दिया तो इसको मैं लिख दूंगा जीरो गुणे एक्स और प्लस सात बराबर जीरो, नहीं लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि जीरो में एक्स गुणा होगा तो जीरो ही आने वाला है। तो ये आपका देखिए द्विघात समीकरण बन गया है, क्योंकि द्विघात समीकरण का स्ट्रक्चर यही होता है A x square plus B x plus C बराबर जीरो, जिसमें सबसे बड़ी घात किसकी हो दो, जिसमें जिस चर की सबसे बड़ी घात दो हो द्विघात समीकरण कहलाएगा। देखिए क्या है आपका बड़ी घात दो है तो आपका द्विघात समीकरण कहलाएगा, ठीक है। तो लिखेंगे हम इसका आंसर कि अतः यह द्विघात समीकरण है, अतः यह द्विघात समीकरण है, अतः यह क्या है एक द्विघात समीकरण है। क्लियर हो गया। चलिए अब इसी तरह दूसरा पार्ट भी सॉल्व कर देते हैं। दूसरा पार्ट सॉल्व करके देखेंगे कि आपका द्विघात समीकरण है या नहीं। जैसे मैं दिया यहाँ पे दूसरा पार्ट कि दो एक्स माइनस एक, फिर दे रखा है एक्स माइनस तीन बराबर एक्स प्लस पाँच और एक्स माइनस एक, ये चीज़ दिया हुआ है, इसको बताना कि द्विघात समीकरण है या नहीं। तो सिंपल गुणा करना पड़ेगा, दो एक्स गुणा एक्स में करेंगे तो हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर, फिर बीच में माइनस है, दो एक्स गुणा तीन में करेंगे तो दो तीन छः एक्स, फिर माइनस एक को गुणा एक्स में करेंगे तो माइनस एक्स, माइनस माइनस गुणा करेंगे तो प्लस एक में तीन गुणा करेंगे तो तीन बराबर, इसका गुणा इसमें कर लीजिए, देख लीजिए कितना आ रहा है। एक्स में एक्स गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर, माइनस एक गुणा एक्स में करेंगे तो माइनस एक्स, और प्लस पाँच गुणा एक्स में करेंगे तो प्लस, प्लस पाँच एक्स, और प्लस गुणा माइनस में करेंगे तो माइनस, और पाँच गुणा एक्स में करेंगे तो माइनस पाँच, ठीक है। अब यहाँ से कर लेते हैं, देखिए क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे माइनस एक्स और ये माइनस एक्स कैंसिल हो गया, बच गया दो एक्स स्क्वायर इधर और माइनस के छः एक्स और प्लस के तीन, सबको इधर ला लीजिए। तो ये प्लस एक्स स्क्वायर इधर आएगा तो माइनस एक्स स्क्वायर, और प्लस पाँच एक्स इधर आएगा तो माइनस पाँच एक्स, और माइनस पाँच इधर आएगा तो प्लस पाँच बराबर क्या जाएगा जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हो क्या जाएगा आपका दो एक्स स्क्वायर में से अगर एक एक्स स्क्वायर घटा दूँ तो एक एक्स स्क्वायर बचेगा, और माइनस छः एक्स और माइनस पाँच एक्स मिलकर हो जाएगा माइनस ग्यारह एक्स, और तीन और पाँच मिलकर हो जाएगा आठ बराबर जीरो। तो देखिए अभी ये भी उसी रूप का है आपका ए एक्स स्क्वायर और plus B x plus C बराबर जीरो, उसी रूप का एक नहीं बिल्कुल है। तो इसको भी हम लिख देंगे कि अतः यह द्विघात समीकरण है, अतः यह द्विघात समीकरण है। क्लियर हो रहा है आप लोगों को बताइए बहुत अच्छी तरीके से। तो पहला टाइप यही रहेगा कि आपको पूछेगा कि द्विघात समीकरण है या नहीं है, तो आपको इस तरह हल करके बताना पड़ेगा द्विघात समीकरण है या नहीं है। इसी तरह तीसरा पार्ट यहाँ पे सॉल्व कर देते हैं, ये वाला तीसरा पार्ट है, पूछ रहा है कि ये भी द्विघात समीकरण है या नहीं है, ठीक है। तीसरा पार्ट क्या है आपका कि यक्स माइनस दो और यक्स प्लस एक और बराबर यहाँ पे यक्स माइनस एक और यक्स प्लस तीन दे रखा है, ठीक है। इसको बताना कि द्विघात समीकरण है या नहीं है, तो सिंपल गुणा कर लेंगे, यक्स में यक्स गुणा करेंगे तो यक्स स्क्वायर, फिर यक्स गुणा प्लस एक में करेंगे तो प्लस यक्स, माइनस दो का गुणा एक्स में करेंगे तो माइनस दो यक्स, माइनस दो का गुणा प्लस एक में करेंगे तो माइनस दो होगा बराबर, यक्स गुणा एक्स में करेंगे तो यक्स स्क्वायर, प्लस तीन का गुणा एक्स में करेंगे तो प्लस तीन यक्स, माइनस एक को गुणा एक्स में करेंगे तो माइनस यक्स, माइनस गुणा प्लस में करेंगे तो माइनस एक गुणा तीन में करेंगे तो तीन, ठीक है। तो इधर एक्स स्क्वायर से इधर एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। इधर बच जाएगा आपका क्या, यक्स माइनस दो यक्स, तो यहाँ से बच जाएगा माइनस एक्स, फिर माइनस दो, ठीक है, बराबर तीन एक्स में से एक एक्स आ जाएगा तो बच जाएगा दो एक्स, ठीक है, और माइनस के तीन, तो माइनस एक्स और माइनस दो, और प्लस दो एक्स इधर आएगा तो माइनस दो एक्स और माइनस तीन इधर आएगा तो प्लस तीन, बराबर क्या हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से हो जाएगा माइनस एक्स और माइनस दो एक्स मिलकर हो जाएगा क्या आपका माइनस तीन एक्स और माइनस दो और ये प्लस तीन, यहाँ से हो जाएगा प्लस एक, बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो बताइए क्या द्विघात समीकरण है? कभी नहीं, इसकी पावर क्या दो है, नहीं ना है, इसकी पावर तो एक है, तो अतः यह द्विघात समीकरण नहीं है। लिखेंगे अतः यह द्विघात समीकरण नहीं है, अतः यह द्विघात समीकरण नहीं है। तो देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि कौन द्विघात समीकरण होता है कौन नहीं होता है, ठीक है। तो पहला टाइप आपका द्विघात समीकरण पहला शुरू में यही पूछेगा आपको, दे देगा, कहेगा कि द्विघात समीकरण है या नहीं, चेक करके बताइए। तो आप इसको हल करके बताना पड़ेगा आपको कि द्विघात समीकरण है या नहीं। तो अगर ए एक्स स्क्वायर और plus B x plus C बराबर जीरो इस रूप का आ जाता है तो समझिए द्विघात समीकरण है, क्योंकि द्विघात समीकरण का यही स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। अब इसके बाद हम देखने वाले हैं, ठीक है, कि किसी भी समीकरण को द्विघात समीकरण को समीकरण बनाकर कैसे हल करेंगे, किसी भी द्विघात समीकरण को पूर्ण वर्ग बना के कैसे हल करेंगे, किसी भी द्विघात समीकरण को द्विघाती सूत्र से कैसे हम हल करेंगे। इसके बाद हम आगे टाइप पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले देखेंगे समीकरण बना के कैसे हल करते हैं, ठीक है। समीकरण बना के हम लोग कैसे हल करेंगे ये देखने वाले हैं। समीकरण बनाने का मतलब कि गुणनखंड विधि से इसको हल करते हैं। समीकरण बना के हम लोग किस विधि से हल करते हैं, तो गुणनखंड विधि से हल करते हैं। समीकरण बन जाता है, एक बार गुणनखंड विधि से उसको क्या कर लिया जाता है, हल कर लिया जाता है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले गुणनखंड विधि।
चलिए देखिए गुणनखंड विधि से हम किसी भी द्विघात समीकरण को कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए दे दिया है कि दो एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। अब इसे हमें गुणनखंड विधि से हल करना है समीकरण बना के। तो देखिए गुणनखंड विधि कहता क्या है, गुणनखंड विधि बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। देखिए कैसे हल करेंगे इसको। दिया है दो एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स और प्लस तीन बराबर जीरो। देखिए लास्ट वाला का गुणा करते हैं पहले में, तो करेंगे तो क्या आ जाएगा, तीन दूनी के छः एक्स स्क्वायर आ गया, और बीच वाला पद है आपका माइनस के पाँच एक्स। देखिए होता क्या है कि दो ऐसा संख्या लें कि गुणा करने पे आप लोगों का छः एक्स स्क्वायर आ जाए और प्लस या माइनस करने पे आप लोगों का माइनस के पाँच एक्स आ जाए। तो ऐसा कौन सी संख्या है, तो तीन गुणे दो है, यही तो है तीन गुणे दो, लेकिन दोनों माइनस में होगा क्योंकि माइनस तीन और माइनस दो जोड़ेंगे तभी माइनस पाँच होगा, और माइनस तीन और माइनस दो का गुणा करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, प्लस छः एक्स स्क्वायर भी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे कि दो एक्स स्क्वायर माइनस के तीन एक्स फिर माइनस के दो एक्स, तब जाके प्लस तीन, मतलब इस बीच वाले पार्ट को, इस बीच वाले पार्ट को हमने तोड़ दिया माइनस तीन और माइनस दो एक्स में, ठीक है, क्योंकि माइनस तीन और माइनस दो मिलकर माइनस पाँच होगा, ठीक है, क्लियर है। अब यहाँ से एक पेयर इसके साथ, एक पेयर इसके साथ, इसके बराबर में जीरो लगा दीजिएगा, तो ये हो जाएगा, यहाँ से क्या कॉमन ले सकते हैं, यक्स, तो हो जाएगा आपका दो यक्स और माइनस तीन, और यहाँ से कुछ कॉमन नहीं तो एक कॉमन ले लेंगे, एक कॉमन लेंगे तो दो यक्स, लेकिन माइनस कॉमन लिया तो ये प्लस किसमें चेंज हो जाएगा, माइनस में, अब बच जाएगा तीन बराबर जीरो। देखिए दो एक्स माइनस तीन इसमें भी है, दो एक्स माइनस तीन इसमें भी, ठीक है। तो हमें करना क्या पड़ेगा कि इसमें से कॉमन ले लिया जाए दो एक्स माइनस तीन, कॉमन ले लिया तो इसमें से कॉमन निकल गया तो बच गया क्या एक्स, और माइनस इसमें से निकल गया तो बच गया एक बराबर जीरो। अब यहाँ से हम क्या करेंगे कि एक बार इसके बराबर जीरो कर दें या एक बार इसके बराबर जीरो कर दिया जाए, ठीक है। तो दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो कर दिया जाए और एक बार एक्स माइनस एक बराबर क्या कर दिया जाए जीरो, तो हो जाएगा यहाँ से दो एक्स बराबर प्लस तीन उधर जाएगा तो, और माइनस तीन उधर जाएगा तो प्लस तीन, और यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा तीन बटे दो। तो देखिए एक्स बराबर तीन बटे दो, ये क्या हो जाएगा एक्स बराबर माइनस एक, एक उधर जाएगा तो प्लस एक, तो एक्स बराबर एक हो गया, इधर एक्स बराबर तीन बटे दो हो गया। तो ये इसका हल निकल गया। देखिए ये इसका क्या हो गया हल। तो गुणनखंड विधि से ऐसे ही किसी भी हम द्विघात समीकरण को हल करते हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। एक सवाल और ले लेते हैं ताकि आपकी पूरी प्रैक्टिस अच्छे से हो पाए, ठीक है। एक सवाल और ले लें ताकि पूरा पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए कि द्विघात समीकरण कैसे हल करते हैं गुणनखंड विधि को। तो देखिए हम मैं लिख रहा हूँ छः एक्स स्क्वायर माइनस के एक्स और माइनस के दो बराबर जीरो। अब इसको हल कर हल करना है गुणनखंड विधि से। तो गुणनखंड विधि से हल करने के लिए ये बीच वाला पार्ट क्या है, यक्स, तो यक्स है तो इसके आगे एक छिपा हुआ है। ऐसा करना है कि गुणा करना पे बारह आ जाए और घटाने जोड़ना पे एक आ जाए, तो चार तीन बारह, गुणा करने पे बारह आ जाएगा, चार में से तीन घटेगा तो आपका एक भी बच जाएगा, ठीक है। लेकिन हाँ, हालांकि एक माइनस में होना चाहिए और एक प्लस में, और बड़ा वाला माइनस में होना चाहिए क्योंकि बड़ा में से छोटा वाला घटता है और बड़ा का चिन्ह लगता है, तो बड़ा माइनस होना चाहिए, ठीक है। तो हो जाएगा छः एक्स स्क्वायर माइनस के चार एक्स और प्लस के तीन एक्स, क्योंकि माइनस चार एक्स में से प्लस तीन एक्स घटाएंगे तभी माइनस एक्स बचेगा, ठीक है, और माइनस के दो बराबर जीरो। अब यहाँ पे इसके साथ पेयर, एक साथ इसके साथ पेयर बना लीजिए। तो यहाँ से अगर मैं दो कॉमन ले लूँ, दो और एक्स कॉमन ले लूँ, तो दो तिहाई छः, एट एक्स एट एक्स कैंसिल, तो एक्स बच जाएगा माइनस एक्स एक्स कैंसिल, दो दूनी के चार, तीन एक्स माइनस दो बच जाएगा। अब प्लस यहाँ पर कुछ नहीं तो एक कॉमन ले लेंगे, प्लस का कॉमन लिया तो हालांकि ये चिन्ह चेंज नहीं होगा, वैसे ही रहेगा आपका तीन एक्स माइनस दो बराबर जीरो। तो इसमें भी तीन एक्स माइनस दो, इसमें भी तीन एक्स माइनस दो है, तो कॉमन ले लिया जाए तो तीन एक्स माइनस दो हम कॉमन ले लेंगे, एक क्वेश्चन बच जाएगा आपका दो एक्स, एक क्वेश्चन बच जाएगा प्लस एक बराबर जीरो। तो एक एक बार इसके बराबर, एक बार इसके बराबर कर दीजिए, जीरो के बराबर खुद हल निकल जाएगा आराम से। तो हो क्या जाएगा कि तीन एक्स माइनस दो बराबर एक बार जीरो कर दिया जाए और एक बार दो एक्स प्लस एक बराबर क्या कर दिया जाए जीरो, तो हो जाएगा तीन एक्स बराबर माइनस दो उधर जाएगा तो प्लस दो, और एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो हो जाएगा दो बटे तीन हो जाएगा, ठीक है। और इसको करेंगे तो दो एक्स बराबर प्लस एक उधर जाएगा तो माइनस एक, ठीक है। और यहाँ से एक्स की वैल्यू अगर मैं निकालूँ एक्स बराबर तो माइनस एक बटे क्या आ जाएगा दो, तो इधर एक्स बराबर दो बटे तीन और एक्स बराबर माइनस एक बटे दो आ गया। तो इस प्रकार आपको द्विघात समीकरण दे देगा, कहेगा कि गुणनखंड विधि से हल कीजिए, ठीक है। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन पूछ पढ़ने वाले हैं और एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ेंगे, उस सब्जेक्टिव क्वेश्चन में ही गुणनखंड विधि लग जाती है, ठीक है। तो पहले जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन से गुणनखंड विधि लगता है पहले वो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं, इसके बाद हम पूर्ण वर्ग विधि देखेंगे, ठीक है। तब इसके बाद द्विघाती सूत्र वाला देखेंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। चलिए चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों एक क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इसमें भी आप लोगों का गुणनखंड विधि ही लगेगा, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है कि एक समकोण त्रिभुज की जो ऊंचाई है इसके आधार से सात सेंटीमीटर क्या है, कम है। यदि कर्ण आपका तेरह सेंटीमीटर हो तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए। अब एक समकोण त्रिभुज की बात कर रहा है, जैसे मैं यहाँ फिगर दे के बनाऊँ आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये समकोण त्रिभुज है। अब समकोण त्रिभुज की जो ऊंचाई है इसका नाम मैं दे देता हूँ ए, ये इसका नाम है बी और इसका नाम सी है। तो ऊंचाई आपका यह है, हाइट, हाइट आपका क्या है, यह है। तो कह रहा है कि एक समकोण त्रिभुज की जो ऊंचाई है ना वो आधार से सात सेंटीमीटर कम है। तो आधार आपका यह है, जब तक आधार आपको मालूम नहीं रहेगा तो, तो ऊंचाई ज्ञात नहीं कर पाएंगे। तो अगर मैं आधार को यक्स मान लेता हूँ कि यक्स सेंटीमीटर आपका क्या आधार है, तो ऊंचाई ऑटोमेटिक निकल जाएगा, क्योंकि ऊंचाई आधार से सात सेंटीमीटर कम है, तो आपका ऊंचाई क्या हो जाएगा यक्स माइनस सात सेंटीमीटर, क्योंकि इससे सात सेंटीमीटर क्या है, कम है।
और कर्ण आपका दिया है कितना, यदि कर्ण आपका दिया है तेरह सेंटीमीटर तो करा अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए, मतलब ये दोनों भुजाएं ज्ञात करने के लिए बोला है, ठीक है। तो सबसे पहले लिखेंगे कि माना आधार, माना आधार की लंबाई, माना आधार की लंबाई, तो आधार की लंबाई आपने कितना माना है, तो यक्स, यक्स सेंटीमीटर हमने माना है, कितना, यक्स सेंटीमीटर हमने आधार की लंबाई मान लिया है। तो आधार की लंबाई यक्स माना है तो इसलिए ऊंचाई तो आराम से निकल जाएगा। ऊंचाई जो है आधार से सात सेंटीमीटर कम है, तो सात सेंटीमीटर मतलब कि यक्स माइनस सात सेंटीमीटर क्या निकल जाएगा, इसका ऊंचाई निकल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से पाइथागोरस नियम लगाएंगे, क्या लगाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय, इसलिए लगाएंगे क्योंकि समकोण त्रिभुज है, तो लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय कहती क्या है कि कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर और प्लस आधार का स्क्वायर, यही तो कहता है पाइथागोरस प्रमेय, बिल्कुल। कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, तो यहाँ से क्लियर हो जाएगा आपका। कर्ण आपके पास तेरह दिया है तो तेरह का स्क्वायर बराबर लंब आपका दिया है यक्स माइनस सात, तो इसका स्क्वायर, क्योंकि लंब यहाँ पे ऊंचाई काम कर रहा है, और प्लस आधार क्या है हमारे पास यक्स, तो यक्स का स्क्वायर, ठीक है, बराबर। इसको सॉल्व करेंगे तो तेरह का हो जाएगा आपका एक सौ उनहत्तर बराबर, ये आपका ए माइनस बी की, ए माइनस बी की होल स्क्वायर टूट जाएगा, तो क्या हो जाएगा ए स्क्वायर मतलब यक्स का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर मतलब कि सात का स्क्वायर, फिर माइनस के दो ए, ए मतलब यक्स और बी मतलब सात, और प्लस इसका क्या हो जाएगा आपका यक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं आगे, आगे हो जाएगा आपका एक सौ उनहत्तर ऐसे ही रहेगा बराबर, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और प्लस सात का करेंगे तो सात सात उनचास माइनस सात दूनी के चौदह एक्स और प्लस क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर। यहाँ तक तो सबको क्लियर, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये हो गया आपका एक सौ उनहत्तर बराबर, इधर हो जाएगा आपका एक्स एक्स मिलके क्या हो जाएगा आपका दो एक्स स्क्वायर, ठीक है, और प्लस के उनचास और माइनस के क्या हो जाएगा यहाँ पे चौदह एक्स। यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। इधर बच गया जीरो बराबर इसको, क्योंकि उसको हम किधर साइड ले जाना है, इधर साइड लेके जाना है, ठीक है। तो इधर बच गया जीरो, दो एक्स स्क्वायर और प्लस के उनचास और प्लस एक सौ उनहत्तर उधर जाएगा तो माइनस एक सौ उनहत्तर और माइनस के क्या बच जाएगा चौदह एक्स बराबर, इधर बच गया जीरो बराबर दो एक्स स्क्वायर, एक सौ उनहत्तर में से उनचास को घटा दीजिए, एक सौ उनहत्तर में से किसको घटाना है, उनचास को घटा देना है, तो कितना बच जाएगा यहाँ पे नौ में से नौ गया तो जीरो, बारह चार सोलह, एक सौ बीस, वो भी माइनस के माइनस के एक सौ बीस बच जाएगा और फिर माइनस के बच गया आपका चौदह एक्स। तो इसको लिख देंगे जीरो बराबर दो एक्स स्क्वायर, पहले माइनस चौदह एक्स आगे लिख लेते हैं और ये माइनस एक सौ बीस को उधर लिख देते हैं। ये साइड इधर ला दीजिए, इसको इधर कर दीजिए ताकि आपको अच्छा लगे। तो जीरो को उधर कर दीजिए, तो पहले इसको इधर लिख लेते हैं, दो एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स और माइनस एक सौ बीस बराबर जीरो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, ठीक है।
अब इसको फैक्टर कर देना है, बीच वाले यहाँ पे फैक्टर कीजिए। देखिए पहले दो कामा ले लीजिए, दो कामा ले सकते हैं तो आप इसको सरल बना सकते हैं। दो कामा लेंगे तो कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर माइनस दो सात चौदह, सात एक्स और माइनस दो से कटाएंगे साठ बार में बराबर जीरो। ये गुणा में उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा तो ये भी जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो बच जाएगा आपका बस यक्स स्क्वायर माइनस के सात एक्स माइनस के साठ बराबर जीरो बच जाएगा। अब देखिए गुणनखंड विधि लगा दीजिए, बीच वाले पोर्शन को जोड़ने घटाने पे सात आना चाहिए, गुणा करने पे आपका साठ आना चाहिए। तो बारह पाँच साठ, क्योंकि बारह में से पाँच जाएगा तो सात बच जाएगा। लेकिन हालांकि आप लोगों का कैसे रहेगा, आपका माइनस बारह होना चाहिए और प्लस के पाँच होना चाहिए, क्योंकि माइनस बारह में से पाँच घटाएंगे तभी आप माइनस बारह में से पाँच घटाएंगे तभी आपका माइनस सात आएगा। तो लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस के बारह एक्स और प्लस के पाँच एक्स, क्योंकि माइनस बारह में से प्लस पाँच घटेगा तब माइनस सात एक्स बचेगा, और इधर माइनस साठ बराबर आपका जीरो हो गया। तो सिंपल आप यहाँ से फैक्टर बना लीजिए, एक बार इसके साथ इसको इसका जोड़ा बना लीजिए। एक्स कामा ले लेंगे तो एक्स माइनस क्या हो जाएगा बारह, और प्लस यहाँ पाँच कामा ले लेंगे तो एक्स माइनस बारह पाँच साठ बारह बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है, सिंपल में। तो यहाँ से भी एक्स माइनस बारह, इसमें भी एक्स माइनस बारह कम ले लिया जाए तो हो जाएगा एक्स माइनस बारह और हो जाएगा एक्स प्लस पाँच कोष्टक में बराबर क्या हो गया जीरो हो गया। तो सिंपल यहाँ पे करना क्या हम लोगों को कि एक बार इसके बराबर जीरो, एक बार इसके बराबर जीरो कर देंगे, तो एक बार एक्स माइनस बारह बराबर जीरो और एक बार एक्स प्लस पाँच बराबर क्या कर लिया जाएगा जीरो कर लिया जाएगा। तो एक बार एक्स बराबर माइनस बारह उधर जाएगा तो प्लस बारह, एक बार एक्स बराबर माइनस पाँच अरे प्लस पाँच उधर जाएगा तो माइनस पाँच। तो ऋणात्मक वैल्यू तो लेंगे नहीं, कभी भी लेंगे तो धनात्मक वैल्यू लेंगे, एक्स बराबर क्या लेंगे बारह लेंगे, तो एक्स बराबर बारह आ गया। तो इसलिए हम सारी चीज़ें निकाल देंगे, तो लिखेंगे इसलिए आधार की लंबाई, इसलिए आधार की लंबाई, तो आधार की लंबाई हमने क्या माना था यक्स, तो यक्स बराबर बारह सेंटीमीटर आधार की लंबाई आ गया, ठीक है। और उसकी ऊंचाई, और उसकी ऊंचाई कितनी हो जाएगी, तो ऊंचाई हमने माना था क्या, ऊंचाई से सात सेंटीमीटर कम है, यक्स माइनस सात सेंटीमीटर माना था, तो यक्स की वैल्यू बारह, तो बारह माइनस सात बराबर कितना आ जाएगा पाँच सेंटीमीटर। तो पाँच सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई आ गया और आधार की लंबाई आ गया बारह। तो देखिए इसमें भी गुणनखंड विधि ही लगा है, ठीक है। तो इसलिए इस क्वेश्चन को हमने लिया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। आई होप आपको बहुत तरीके से, अच्छे तरीके से मतलब क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन, ठीक है। आई होप तैयार कर लीजिएगा इसको मेरे प्यारे विद्यार्थी, very very most important question है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, वो भी आपका गुणनखंड विधि से ही लगेगा, वो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके बाद हम देखेंगे पूर्ण वर्ग विधि बनाकर कैसे द्विघात समीकरण कॉल करते हैं। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए यह प्रश्न वेरी वेरी मोस्ट टाइम पे प्रश्न है, इसमें भी आप लोगों का गुणनखंड विधि ही लगने वाला है, ठीक है। और बहुत बार एग्जाम में प्रश्न आ चुका है कि एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ बर्तनों का निर्माण करता है। एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग की निर्माण लागत रुपए में उस दिन के निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दोगुने से तीन अधिक है। यदि उस दिन की कुल निर्माण लागत अगर नब्बे रुपया थी तो निर्मित बर्तनों की संख्या और प्रत्येक नग की लागत ज्ञात कीजिए, ठीक है।
तो चलिए देखते हैं सबसे पहले क्या है। तो सबसे पहले हमें मानना पड़ेगा कि बर्तनों की संख्या, क्योंकि बोला है इसमें कि एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ बर्तनों का निर्माण करता है। एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग का निर्माण जो है उस दिन के निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दोगुने से तीन अधिक है। तो जब तक बर्तनों की संख्या मालूम नहीं रहेगा तब तक आप नग का निर्माण कैसे करेंगे, क्योंकि नग का जो निर्माण है उस दिन के निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दोगुने से तीन अधिक थी। तो पहले हमें बर्तन मानना पड़ेगा कि बर्तन कितना है, तभी तो बर्तन के दोगुने से तीन अधिक करेंगे नग का निर्माण लागत। तो सबसे पहले हल में लिखेंगे, यहाँ पे हल में ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लिखेंगे कि माना बर्तनों की संख्या, माना बर्तनों की संख्या, तो बर्तनों की संख्या मान लेते हैं यक्स, कितना है यक्स है, और प्रत्येक नग की निर्माण लागत अब निकालेंगे, आपसे निकल जाएगा प्रत्येक नग की निर्माण लागत, निर्माण लागत। तो प्रत्येक नग की जो निर्माण लागत है तो उस दिन बने बर्तनों की, बर्तन क्या है यक्स, उन उस दिन बने बर्तनों की संख्या का दो गुने से तीन अधिक है, तो इसका दो गुना से हम तीन अधिक कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका निकल गया क्या, प्रत्येक नग की निर्माण लागत निकल गया, ठीक है। चलिए यहाँ तो चीज़ें क्लियर हैं, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब कह रहा है यदि उस दिन की कुल निर्माण लागत अगर नब्बे रुपया थी, उस दिन की कुल निर्माण लागत नब्बे, तो निर्माण लागत कैसे निकलेगी, तो बर्तनों की संख्या गुणे प्रत्येक नग की निर्माण लागत, तभी तो पूरा के पूरा आप लोगों का लागत निकलेगा। उस दिन का निर्माण लागत नब्बे रुपया थी, तो हम करेंगे क्या, बर्तनों की संख्या एक्स में हम गुणा कर देंगे प्रत्येक नग का निर्माण कितना, दो एक्स प्लस तीन, और कितना लग रहा है टोटल नब्बे रुपया लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आपका समीकरण देखिए बन के तैयार हो गया। तो समीकरण बन गया, इसको हल कर दीजिए। तो दो एक्स गुणा इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर और प्लस तीन एक्स बराबर क्या आ जाएगा, नब्बे आ जाएगा। तो यहाँ पर निकल जाएगा दो एक्स स्क्वायर और प्लस तीन एक्स और प्लस नब्बे इधर जाएगा तो माइनस नब्बे बराबर जीरो हो जाएगा। अब यहाँ से ऐसा फैक्टर करना है कि जोड़ने घटाने पे क्या प्लस तीन आ जाए और गुणा करने पे माइनस एक सौ अस्सी आ जाए। तो ऐसा कौन सा है, तो पंद्रह गुणे बारह है, पंद्रह गुणे बारह, इसमें से घटाएंगे पंद्रह में से बारह तो तीन भी आ जाएगा, बारह में से पंद्रह गुणा करेंगे तो एक सौ अस्सी भी आ जाएगा। हालांकि आप लोगों का एक माइनस में होना चाहिए, तो एक माइनस का मतलब कि माइनस बारह होना ठीक चाहिए, ठीक है, क्योंकि माइनस बारह कर देंगे तो प्लस में से माइनस बारह घटेगा, अरे प्लस पंद्रह में से माइनस बारह घटेगा तो प्लस तीन आ जाएगा, ठीक है। तो दो एक्स स्क्वायर और प्लस के आपके क्या हो जाएगा पंद्रह एक्स और माइनस के बारह एक्स, फिर माइनस के नब्बे बराबर जीरो होगा, क्योंकि पंद्रह एक्स में से देखिए बारह एक्स घटेगा तो खूब आराम से तीन एक्स बच जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे फैक्टर बना लीजिए, या इसके साथ फैक्टर बन गया या इसके साथ फैक्टर बन गया, तो यहाँ से कॉमन लेंगे एक्स, तो यहाँ बच जाएगा दो एक्स और प्लस कितना बच जाएगा यहाँ पर पंद्रह, और यहाँ पे माइनस बारह कॉमन ले लेंगे तो एक्स माइनस कॉमन लिया है तो ये माइनस माइनस गुणा होगा तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। बारह और बारह का ले लिया आपने कॉमन। तो अब क्या करेंगे, तो बारह से भाग नहीं जा पाएगी, तो हमने बारह गलत कॉमन लिया। हमने कितना कॉमन ले सकता हूँ यहाँ पे, छः कॉमन ले लेता हूँ। कितना, छः, छः कॉमन होगा तो छः दूनी के बारह, यहाँ बच जाएगा दो एक्स, और इसे कटाऊंगा तो पंद्रह छः करना पे यहाँ बच जाएगा पंद्रह बराबर जीरो। मतलब गुणनखंड तभी सही होता है जो इस कोष्टक में आना वो भी इस कोष्टक में आना चाहिए। तो देखिए इस कोष्टक में दो एक्स प्लस पंद्रह आ गया, तो इसमें भी दो एक्स प्लस पंद्रह, इसमें भी दो एक्स प्लस पंद्रह, तो यहाँ कॉमन ले लीजिए दो एक्स प्लस पंद्रह, और इधर बच क्या जाएगा आपका एक्स माइनस कितना बच जाएगा छः बराबर जीरो। तो एक बार इसके बराबर, एक बार इसके बराबर जीरो कर देंगे। तो चलिए सिंपल करते हैं, देखिए क्या हो जाएगा। तो एक बार हो जाएगा दो एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो, तो दो एक्स बराबर प्लस पंद्रह उधर जाएगा तो माइनस पंद्रह, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस पंद्रह बटे दो, तो माइनस में आंसर तो होगा नहीं, कैंसिल। अब हो जाएगा आपका एक्स माइनस छः बराबर जीरो, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा छः, यही होगा आंसर। तो हमसे पूछा था तो निर्मित बर्तनों की संख्या और प्रत्येक नग की लागत ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ पे, <clears throat> तो करना क्या है, यहीं डायरेक्ट कर लेते हैं। माना बर्तनों की संख्या हमने यक्स माना था तो कितना आ गया छः, तो उस दिन बर्तनों की संख्या कितनी होगी छः, और प्रत्येक नग की निर्माण लागत पूछा है तो दो गुणे एक्स की वैल्यू छः और प्लस तीन, छः दूने के बारह और प्लस तीन कितना पंद्रह, पंद्रह रुपया वो क्या हो जाएगा प्रत्येक नग की निर्माण लागत हो जाएगा, ठीक है। बर्तनों की संख्या छः और प्रत्येक नग की निर्माण लागत कितना हो जाएगा पंद्रह रुपये हो जाएगा, ठीक है। तो यह प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। आई होप आपको ये वाला प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों। वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी प्रश्न यह है। चलिए अब इसके बाद हम देखेंगे पूर्ण वर्ग विधि से हम किसी भी द्विघात और किसी भी द्विघात समीकरण को पूर्ण वर्ग विधि से हम कैसे सॉल्व करते हैं, अब उस टाइप के क्वेश्चन देखने वाले हैं। चलिए देखिए अब पूर्ण वर्ग, तो पूर्ण वर्ग विधि क्या होती है, तो दो ही स्टेप चलता है पूर्ण वर्ग विधि में। पहला काम होता है कि यक्स स्क्वायर के गुणांक को एक बनाना, और दूसरा होता है कि यक्स के गुणांक का आधा का वर्ग करके जोड़ना व घटाना है, ठीक है। यही दो स्टेप चलता है और इसी दो स्टेप से आपका हल प्राप्त हो जाएगा। जैसे मैं द्विघात समीकरण दिया है कि यक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो, इसको हमें पूर्ण वर्ग विधि से हल करना है। तो सबसे पहले जो यक्स स्क्वायर का गुणांक, यक्स स्क्वायर गुणांक क्या है यहाँ पे एक, तो एक्स स्क्वायर गुणांक का हमें क्या बनाना पड़ा है, पहले एक बनाना पड़ेगा। तो ऑलरेडी एक्स स्क्वायर गुणांक खुद ही एक है तो बनाना क्या पड़ेगा, कुछ नहीं, तो ऑलरेडी खुद ही एक बना हुआ है, तो क्लियर। दूसरा स्टेप क्या है कि एक्स के गुणांक का आधा कीजिए, तो एक्स गुणांक यहाँ पे चार है, अब चार का आधा करेंगे तो चार का आधा कर देंगे तो यह आ जाएगा दो। अब इस दो का हमें वर्ग करके जोड़ना या घटाना है, ठीक है, इसमें तो चलिए करते हैं। तो यक्स स्क्वायर और प्लस चार एक्स, अब इसमें से प्लस दो एक्स का स्क्वायर हम जोड़ देंगे और माइनस दो एक्स स्क्वायर घटा देंगे, एक बार जोड़ देंगे एक बार घटा देंगे और प्लस तीन बराबर जीरो हो जाएगा। तो हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर और प्लस चार एक्स और प्लस दो का एक्स स्क्वायर और माइनस स्क्वायर क्या हो जाएगा, दो का चार और प्लस तीन बराबर जीरो। देखिए इसमें होता क्या है कि यहाँ तक का जो पर्सन आपको आगे का दिखाई देता है ये आपका या तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर होगा या तो आपका ए माइनस बी का होल स्क्वायर होगा। हंड्रेड परसेंट यही दोनों में से कोई ना कोई एक होगा। तो अगर इन तीन पद आपको दिखाई दे रहा है, एक दो तीन, इन तीनों पद, अगर तीनों पद प्लस में है तो hundred percent A plus B का होल स्क्वायर होगा, और ये तीनों में से कोई भी एक माइनस आ जाएगा तो आप जान जाइएगा कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर है। आगे वाला ए होता है और पीछे वाला बी होता है, ठीक है। तो ये अब तीनों पद आपका प्लस में है तो मैं जान जाऊंगा कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो हो जाएगा एक्स और प्लस दो का ये तो क्या है, होल स्क्वायर है, ठीक है। और ये चीज़ हल हो जाएगा, तो इसे हल कर देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस चार में से प्लस तीन, तो आपका माइनस एक बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब करना क्या है यहाँ पे कि यक्स प्लस दो का होल स्क्वायर बराबर माइनस एक उधर जाएगा तो प्लस एक में हो जाएगा, तो यहाँ से हो जाएगा यक्स प्लस दो का वैल्यू निकालूँ तो यह वर्ग है उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, वर्गमूल में हो जाएगा। तो यक्स प्लस दो वर्गमूल हमेशा प्लस माइनस में निकलता है, तो यक्स प्लस दो किसमें निकलेगा, प्लस माइनस क्या हो जाएगा एक, तो एक बार प्लस लेने पे एक बार माइनस लेने पर, तो एक बार लेते हैं पॉजिटिव लेने पे, तो पॉजिटिव लेंगे तो आपका हो जाएगा यक्स प्लस दो बराबर प्लस के एक, तो यक्स बराबर एक, अब प्लस दो उधर जाएगा तो माइनस दो, ठीक है। तो यक्स बराबर क्या निकल जाएगा, माइनस के एक, एक हल तो यहाँ से निकल गया। आ एक बार क्या लेने पे, माइनस लेने पे, ठीक है, एक बार माइनस लेंगे तो वहाँ से एक हल निकल जाएगा। माइनस लेने पर माइनस लेंगे तो ये हो जाएगा आपका यक्स प्लस दो बराबर यहाँ बच जाएगा माइनस एक, तो यक्स बराबर माइनस एक और प्लस दो उधर जाएगा तो माइनस दो, ठीक है। तो यक्स बराबर क्या निकल जाएगा, माइनस के तीन, तो यक्स बराबर माइनस तीन निकल गया, एक्स बराबर माइनस एक, यह हल निकल गया। तो देखिए पूर्ण वर्ग विधि कितना आसान है। तो इसमें तो एक तो सिंपल आपको दिया था यक्स स्क्वायर के गुणांक पर ऑलरेडी ही एक दिया था, तो बस हम यक्स के गुणांक को आधा करके उसका वर्ग करके जोड़े घटा दिया तो निकल गया है। अब दूसरा क्वेश्चन लेते हैं कि उस समय यक्स का गुणांक एक नहीं रहेगा, उसको एक करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए उसको देखते हैं। चलिए देखिए ये वाला क्वेश्चन है, इसमें देखिए यक्स के जो यक्स स्क्वायर गुणांक एक नहीं है, एक करना पड़ेगा। तो यक्स स्क्वायर गुणांक एक तभी हो पाएगा जब इसमें पाँच का भाग देंगे हम, पाँच से पाँच कटेगा तभी तो एक होगा। तो चलिए पाँच का हम भाग देंगे तो सभी में पाँच का भाग देना पड़ेगा, तो हो जाएगा पाँच एक्स स्क्वायर बटे पाँच और माइनस के छः एक्स बटे पाँच और माइनस के दो बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आगे करते हैं, तो पाँच से पाँच कैंसिल, यक्स स्क्वायर, देखिए एक्स गुणांक अब एक हो गया और माइनस के हो जाएगा छः बटे पाँच एक्स और माइनस के दो बराबर जीरो। और दूसरा स्टेप क्या होता है कि यक्स के जो गुणांक है, तो यक्स का गुणांक यहाँ पे क्या है, तो यक्स गुणांक यहाँ पे छः बटे पाँच है, इसका आधा कर दूंगा, आधा का मतलब एक बटे दो का गुणा कर दीजिए तो हो जाएगा आपका दो तिहाई छः, हो जाएगा तीन बटे पाँच। अब तीन बटे पाँच का होल स्क्वायर करके जोड़ दीजिए, घटा दीजिए, तो अब लिखेंगे यहाँ पे यक्स स्क्वायर माइनस छः बटे पाँच यक्स, अब जोड़ना हमको क्या है, तीन बटे पाँच का होल स्क्वायर जोड़ देना है और ये ही तीन बटे पाँच का होल स्क्वायर क्या कर देना है, घटा देना है और माइनस के दो बराबर जीरो लिख देना है। हमने बताया था कि यहाँ तक का जो पर्सन होगा ये तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर होगा या तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर होगा, ठीक है, हमने बताया था आप लोगों को।
तो हमने कहा था कि तीनों अगर प्लस में आ जाएगा तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, तीनों में से एक भी माइनस जो आ जाएगा तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो देखिए एक माइनस आ गया ना, तो मैं जान जाऊँगा कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर है। ए हम मानेंगे एक्स को और माइनस बी हम मानेंगे तीन बटे पाँच को, तो हम जान जाएंगे कि ये तो एक्स माइनस तीन बटे पाँच को क्या है, ये तो होल स्क्वायर है। और इसको हल कर देंगे, इसको हल करेंगे तो माइनस तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ और पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस और माइनस दो बराबर क्या हो गया, जीरो हो गया। यहाँ तक किसी को दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसे हल करेंगे तो क्या हो जाएगा, और देखिए एक चीज़ हमने तो मिस्टेक कर ही रखा है, क्योंकि पाँच का भाग देंगे तो इसमें भी तो पाँच का भाग जाएगा तो दो बटे पाँच, इसमें भी भाग तो जाएगा दो बटे पाँच, इसमें भी तो पाँच का भाग जाएगा दो बटे पाँच, तो इसमें भी पाँच का भाग जाएगा दो बटे पाँच। ये तो हम लोग बहुत ज़्यादा ही मिस्टेक कर दिए थे। पाँच का भाग का मतलब कि सब में पाँच का भाग जाएगा ना। देखिए सॉरी यहाँ पे मिस्टेक हो गया था। तो ये हो जाएगा आपका एक्स माइनस तीन बटे पाँच का होल स्क्वायर बराबर माइनस दो बटे पाँच उधर भेज दूंगा तो प्लस दो बटे पाँच हो जाएगा, माइनस नौ बटे पच्चीस उधर भेज दूंगा प्लस नौ बटे क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए करना क्या है यहाँ पे ध्यान से, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस तीन बटे पाँच को क्या है आपका होल स्क्वायर बराबर एलसीएम कितना हो जाएगा पच्चीस, तो पाँच पाँच पच्चीस और पाँच दूनी के दस, पच्चीस कम पच्चीस कैंसिल बच गया नौ, तो हो जाएगा आपका एक्स माइनस तीन बटे पाँच का होल स्क्वायर बराबर ये क्या हो जाएगा दस में नौ जोड़ेंगे तो उन्नीस बटे क्या हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। तो अब करना क्या है कि एक्स माइनस एक्स माइनस तीन बटे पाँच बराबर यह आपका स्क्वायर उधर भेज दूंगा तो वर्गमूल में हो जाएगा, तो उन्नीस बटे पच्चीस किस में निकल जाएगा प्लस माइनस वर्गमूल में, तो हो जाएगा एक्स माइनस तीन बटे पाँच बराबर उन्नीस को वर्गमूल तो निकल नहीं पाएगा, तो ये आपका उन्नीस ही रहने वाला है करड़ी में, पच्चीस का वर्गमूल पाँच निकल जाएगा, ठीक है। लेकिन ये प्लस माइनस में निकलेगा, तो एक बार क्या लेंगे पॉजिटिव लेने के बाद निगेटिव ले लेंगे, तो लेंगे पॉजिटिव लेने पे, पॉजिटिव लेने पे पॉजिटिव लेंगे तो हो जाएगा यक्स माइनस तीन बटे पाँच बराबर करड़ी में उन्नीस बटे कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालें तो हो जाएगा करड़ी में उन्नीस बटे पाँच और प्लस तीन बटे पाँच माइनस तीन बटे पाँच उधर जाएगा तो प्लस तीन बटे पाँच हो जाएगा, तो यहाँ से एक्स बराबर क्या निकल जाएगा एलसीएम पाँच हो जाएगा करड़ी में उन्नीस प्लस क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा, ठीक है। तो एक तो आप लोगों का एक यह आ गया मूल, इसका हल आ गया, और दूसरा निगेटिव लेने पे, क्या लेने पे निगेटिव लेने पे, निगेटिव लेंगे तो हो जाएगा आपका यक्स माइनस तीन बटे पाँच बराबर माइनस करड़ी में उन्नीस बटे पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से यक्स की वैल्यू निकालें तो माइनस उन्नीस माइनस करड़ी में उन्नीस बटे पाँच और माइनस तीन बटे पाँच उतर जाएगा तो प्लस तीन बटे पाँच हो जाएगा। एलसीएम कितना हो जाएगा पाँच, पाँच से पाँच कैंसिल माइनस उन्नीस और प्लस पाँच से पाँच कैंसिल तीन, ये एक्स की वैल्यू आ गया। तो एक्स बराबर इतना, एक्स बराबर है, ये हल निकल गया इसका। तो देखिए पूर्ण वर्ग विधि से इस प्रकार हम लोग हल करते हैं, ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थी, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए देखिए अब श्रीधराचार्य या द्विघाती सूत्र से किसी भी समीकरण को कैसे हल करते हैं, द्विघात समीकरण को द्विघाती सूत्र या सिद्धाचार्य सूत्र से कैसे हल करते हैं। देखिए जो द्विघात समीकरण होता है वो इसका स्ट्रक्चर होता है A x square plus B x और प्लस सी बराबर क्या होता है, जीरो होता है। यहीं से आपका एक्स की वैल्यू निकलता है। तो एक्स बराबर क्या होता है द्विघाती सूत्र में कि माइनस बी और प्लस माइनस करड़ी में होता है B square minus four A C और बटे के होता है आपका टू ए। तो यही फॉर्मूला आपका द्विघाती सूत्र या सिद्धाचार्य सूत्र कहलाता है। चलिए एक मैं आपको ले लेता हूँ समीकरण द्विघात समीकरण, उसको इस सूत्र से हल करेंगे। जैसे मैं यक्स स्क्वायर में ले लेता हूँ और प्लस छः यक्स और प्लस आठ बराबर जीरो, ये हमने ले रखा है, ठीक है। अब यहाँ से इस जो द्विघात समीकरण को हल करना हमको द्विघाती सूत्र से, द्विघाती सूत्र हल करने के लिए सबसे पहले ए बी सी की वैल्यू चाहिए हमें। तो यहाँ इस स्ट्रक्चर में लिख देंगे A x square plus B x plus C बराबर जीरो, यहाँ से तुलना कर लेंगे और आराम से निकल जाएगा ए बी सी की वैल्यू। तो यहाँ ए बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे कुछ नहीं तो एक छिपा हुआ है एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, तो ए बराबर एक, इसी तरह बी एक्स से एक्स कैंसिल तो बी बराबर छः और सी बराबर आठ। जब ए बी सी की वैल्यू निकल जाएगी तब इस फार्मूले में रख देंगे, तब यहाँ से हो जाएगा यक्स बराबर माइनस सूत्र में ही बी, बी की वैल्यू क्या है छः, फिर प्लस और माइनस, फिर करड़ी में बी स्क्वायर, बी हमारे पास छः है तो छः का क्या कर देंगे स्क्वायर माइनस चार गुणे ए, ए हमारे पास क्या है एक और सी हमारे पास क्या है यहाँ पे आठ और बटे में क्या है दो गुणे ए, ए मतलब क्या है एक, ठीक है। तो यहाँ से एक्स बराबर माइनस छः और प्लस माइनस क्या हो जाएगा छः का छत्तीस और माइनस आठ चौको बत्तीस और दो एकम दो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर एक्स की वैल्यू निकालूँ तो माइनस छः और प्लस माइनस छत्तीस में से बत्तीस जाएगा तो चार बच जाएगा बटे में दो, तो एक्स बराबर माइनस छः और प्लस माइनस चार का वर्गमूल दो और बटे में दो हो जाएगा। एक बार पॉजिटिव लेने पे पॉजिटिव लेंगे तो क्या हो जाएगा यक्स बराबर एक्स बराबर माइनस के छः और प्लस के दो बटे दो हो जाएगा। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस चार बटे दो, यही तो होगा, कैंसिल हो जाएगा तो माइनस दो आ जाएगा, ठीक है। और एक बार निगेटिव लेने पे निगेटिव ले लेंगे तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस के छः फिर माइनस के दो बटे दो हो जाएगा, तो एक्स बराबर माइनस के आठ बटे दो कैंसिल हो जाएगा, एक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस के चार, तो एक्स बराबर माइनस के चार आ गया और एक्स बराबर यहाँ से क्या आ गया माइनस के दो आ गया, ये इसके हल निकल गए, ठीक है। देखिए कितना सिंपल है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा सिंपल था। आई होप आपने इसे बहुत अच्छे से क्लियर कर लिया है। चलिए एक और हम लेके क्वेश्चन है, इसको प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि पूरा का पूरा द्विघाती सूत्र और सिद्धाचार्य जो सूत्र है पूरा कंसेप्ट क्लियर हो पाए। चलिए देखिए ये आपका है, हमने क्वेश्चन लिया है दो x square minus x minus छः बराबर जीरो। तो यहाँ से पहले ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर दो, बी बराबर हो जाएगा माइनस के एक यहाँ पे छिपा हुआ है और सी बराबर माइनस के छः निकल जाएगा। तब सूत्र लगाएंगे। सूत्र क्या होता है सबको मालूम है, एक्स बराबर माइनस के बी फिर प्लस माइनस करड़ी में क्या होता है बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी और बटे के क्या होता है टू ए होता है, यही होता है।
तो यहाँ से निकल जाएगा आपका एक्स बराबर माइनस बी का वैल्यू कितना दे रखा है, माइनस के एक दे रखा है, और प्लस माइनस करड़ी में बी स्क्वायर, बी हमारे पास क्या है माइनस के एक का तो होल स्क्वायर, फिर माइनस चार गुणे ए, ए हमारे पास दो और सी है माइनस छः, और बटे में दो गुणे ए की वैल्यू कितना है दो है, ठीक है। तो आराम से निकल जाएगा एक्स बराबर ये तो आपका प्लस एक हो जाएगा माइनस माइनस, ठीक है, फिर करड़ी में माइनस एक का स्क्वायर एक, फिर माइनस गुणा माइनस में करेंगे तो प्लस छः दूने के बारह और बारह चौक अड़तालीस, ठीक है, और बटे में दो दूने के चार हो जाएगा। एक्स बराबर एक का प्लस माइनस अड़तालीस एक उनचास बटे क्या हो जाएगा चार, तो एक्स बराबर एक का प्लस माइनस उनचास का वर्गमूल सात और यहाँ पे चार। अब सिंपल कुछ नहीं, एक बार पॉजिटिव ले लीजिए, तो पॉजिटिव ले लेंगे तो क्या बचेगा, यक्स बराबर एक और प्लस के सात बटे चार बच जाएगा, तो हो जाएगा यक्स बराबर सात एक आठ बटे चार, तो यक्स बराबर क्या आ गया दो। और एक बार क्या ले लेंगे निगेटिव लेने पे, तो सिंपल तो क्वेश्चन है, आराम से लगा पाएंगे आप लोग। निगेटिव लेने पे, निगेटिव लेने पे क्या हो जाएगा आपका एक्स बराबर प्लस एक माइनस के सात बटे क्या हो जाएगा चार, तो एक्स बराबर हो जाएगा माइनस के छः बटे चार, कैंसिल कर देंगे तो दो से कटाएंगे तो दो तीन छः या दो दूने के चार, एक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस के तीन बटे दो, तो एक बार एक्स बराबर माइनस के तीन बटे दो, एक बार एक्स बराबर दो आ गया, यह हल निकल गया। तो I hope अब क्लियर हो गया होगा आप लोगों को, कभी भी आएगा आप लोगों को द्विघाती सूत्र से तो आप इसको आसानी से लगा पाएंगे मेरे प्यारे विद्यार्थी, बहुत आराम से लगा पाएंगे। चलिए द्विघाती सूत्र पे ही आप लोगों का एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चलिए उसको देख लेते हैं। चलिए देखिए ये प्रश्न वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है प्रश्न है, और इसे हम हल करेंगे श्रीधराचार्य सूत्र लगा के, ठीक है। पहले स्ट्रक्चर जो बोला उसको बनाएंगे समीकरण को, कि एक आयताकार भूखंड का जो क्षेत्रफल है 528 मीटर स्क्वायर है, कैसा है आयताकार भूखंड, तो हम चलिए पहले आयताकार एक भूखंड बना लेते हैं। आयताकार में आमने सामने भुजा बराबर होती है, सबको मालूम है। ये ए है, बी है, सी है, डी, आयताकार भूखंड है। तो आयताकार भूखंड का जो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल मतलब कि ये पूरा का पूरा एरिया, क्षेत्रफल आपको ये जो एरिया है वो दे दिया है कितना, 528 मीटर स्क्वायर दे रहा है, ठीक है। और कह रहा है कि इसकी लंबाई जो है ना वो चौड़ाई के दो गुने से एक अधिक है। कौन, लंबाई चौड़ाई से, तो चौड़ाई हमको मानना पड़ेगा। तो चौड़ाई को अगर मैं यक्स मान लेता हूँ तो लंबाई इसके दो गुने से एक अधिक, मतलब दो यक्स प्लस एक हो जाएगा, इसका दोगुना करूंगा तो दो यक्स प्लस एक हो जाएगा, क्या इसकी लंबाई हो जाएगा। तो कह रहा है भूखंड की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए। चलिए सिंपल है, तो यहाँ पे पूरा चीज़ आपको समझ में आ गया है, बस लिखना है। लिखेंगे कि माना आयताकार भूखंड की लंबाई, माना आयताकार भूखंड की पहले चौड़ाई मानिए, माना आयताकार भूखंड की चौड़ाई, माना आयताकार भूखंड की चौड़ाई चौड़ाई क्या हो जाएगी यक्स, तब चौड़ाई यक्स निकल गई तो लंबाई आराम से निकल जाएगा, इसलिए लिख लीजिएगा आयताकार भूखंड की लंबाई, इसलिए लंबाई क्या हो जाएगा दो गुने से एक अधिक है चौड़ाई के, तो दो एक्स प्लस एक हो जाएगा, ठीक है। और आयताकार लिखिएगा आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल, आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल दे रखा है 528 मीटर स्क्वायर दे रखा है, तो ये चीज़ आपको दिया है, ठीक है। अब इसे हल करेंगे तो सबसे आपको मालूम है कि क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, तो क्षेत्रफल होता है आपका लंबाई और गुणे क्या होता है चौड़ाई, ठीक है। लंबाई और चौड़ाई बराबर कितना, क्षेत्रफल कितना दिया है 528 दे रखा है, और लंबाई हमारा निकाला ही है दो एक्स प्लस एक निकल गया है, और चौड़ाई आपका एक्स निकल गया है, इसको मैं क्षेत्रफल के बराबर कर दूंगा, क्लियर। चलिए तो यहाँ से हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर और प्लस के एक्स और बराबर पाँच सौ अट्ठाईस, क्लियर। अब हमें करना क्या है, यहाँ पे दो एक्स स्क्वायर और प्लस एक्स प्लस प्लस पाँच सौ अट्ठाईस इधर आएगा तो माइनस पाँच सौ अट्ठाईस बराबर इधर क्या बच गया, जीरो बच गया। अब एक ऐसा फैक्टर कर देना है आप लोगों को, तो फैक्टर हो नहीं पाएगा, इसलिए हम श्रीधराचार्य नियम लगाएंगे। श्रीधराचार्य नियम लगाएंगे तो ए बराबर दो और बी बराबर एक और सी बराबर माइनस पाँच सौ क्या आ जाएगा आपका अट्ठाईस आ जाएगा। तब यहाँ पे ए बी और सी का वैल्यू आ गया तो श्रीधराचार्य नियम लग ही जाएगा। और श्रीधराचार्य नियम क्या होता है आपका, यक्स बराबर माइनस के बी और प्लस माइनस करड़ी में बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी और बटे के क्या होता है टू ए होता है, और इसी पर रखना हम लोगों को। तो यक्स बराबर माइनस बी, बी का वैल्यू क्या है एक, फिर प्लस माइनस फिर बी स्क्वायर मतलब ए का स्क्वायर माइनस के चार गुणे ए, ए हमारे पास क्या है दो और सी हमारे पास है पाँच सौ अट्ठाईस और बटे में दो गुणे ए, ए का वैल्यू कितना निकल गया दो, तो आराम से यहाँ से एक्स की वैल्यू निकल जाएगा, एक्स बराबर माइनस और यहाँ पे हो जाएगा ए का स्क्वायर एक माइनस गुणा माइनस करेंगे तो प्लस चार दूनी के आठ गुणे कितना हो जाएगा पाँच सौ अट्ठाईस, ठीक है, और बटे के दो दूनी के चार हो जाएगा। अब यहाँ से निकालेंगे तो यक्स बराबर माइनस एक और प्लस माइनस ये हो जाएगा एक प्लस पाँच सौ अट्ठाईस में कितना गुणा करना है आठ का, तो ये हो जाएगा चार हज़ार दो सौ चौबीस और बटे में कितना आ जाएगा चार आ जाएगा, ठीक है। अब इधर हल कर लेते हैं, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। तो यक्स बराबर माइनस प्लस माइनस, ठीक है, क्या हो जाएगा चार, चार हज़ार दो सौ चौबीस में एक जोड़ेंगे तो चार हज़ार दो सौ क्या हो जाएगा पच्चीस और बटे में क्या आ जाएगा चार आ जाएगा, ठीक है। तो यक्स बराबर माइनस एक और प्लस माइनस चार हज़ार दो सौ पच्चीस का और मूल पैंसठ होता है और बटे ये चार हो गया। तो करना क्या है, एक बार पॉजिटिव ले लीजिए, पॉजिटिव लेने पे तो प्लस ले लेंगे तो क्या हो जाएगा आपका यक्स बराबर माइनस एक और प्लस पैंसठ बटे क्या हो जाएगा चार, तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा चौंसठ बटे चार, कटा देंगे तो क्या हो जाएगा दो तीन छः दो दो के चार बत्तीस बटे दो, फिर कटा देंगे सोलह बार में कट जाएगा, तो यक्स बराबर क्या आ जाएगा आपका सोलह, ठीक है, एक्स बराबर क्या आ गया सोलह आ गया। और एक बार अगर निगेटिव ले लेते हैं तो निगेटिव लेके देख लेते हैं कि वैल्यू क्या आता है, तो क्या लेने पे निगेटिव लेने पे, निगेटिव ले लेके देख लेते हैं वैल्यू कितना आ रहा है। तो निगेटिव लेंगे तो हो जाएगा आपका यक्स बराबर माइनस के एक और यहाँ माइनस पैंसठ हो जाएगा अब बटे में चार, तो यक्स बराबर माइनस पैंसठ और माइनस एक माइनस छाछठ बटे चार कटा देंगे तो माइनस के तैंतीस बटे कितना आ जाएगा दो, माइनस के तैंतीस बटे दो, हालांकि माइनस तो लेते नहीं है इसलिए यक्स बराबर सोलह ही ठीक है। तो यक्स बराबर सोलह आ गया तो आराम से भूखंड की चौड़ाई निकल जाएगी। आयताकार भूखंड की चौड़ाई पूछा था ना, तो आयताकार भूखंड की जो चौड़ाई होगी वो हो गया यक्स, तो यक्स माना था सोलह, तो यक्स वैल्यू सोलह आ गया, तो चौड़ाई कितना गया सोलह मीटर, और लंबाई इसके दोगुने से एक अधिक है, मतलब दो एक्स प्लस एक था, तो दो गुणे सोलह प्लस एक हो जाएगा सोलह दूनी के बत्तीस एक तैंतीस, तैंतीस सेंटीमीटर क्या आ जाएगा इसकी लंबाई आ जाएगा, ठीक है। तो तैंतीस मीटर इसकी लंबाई आ गया, चौड़ाई आ गया सोलह सेंटीमीटर, बात खत्म। तो देखिए ये प्रश्न वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आई होप आपको ये प्रश्न क्लियर हो गया होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों। और यह प्रश्न बहुत बार एग्जाम में आ चुका है और इस बार भी एग्जाम में देगा, तो आप इसे आराम आराम से इस क्वेश्चन को क्या कर लीजिएगा, सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम आगे की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न देखिए ये आ गया है, इसे भी द्विघाती सूत्र से हल करेंगे, लेकिन वेरी वेरी मोस्ट टाइम पे प्रश्न है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। ये सभी प्रश्न अगर आप तैयार करके चले जाते हैं board exam में, एक भी नंबर आपको कटने वाला नहीं है। क्या है कि एक रेलगाड़ी एक समान चाल से 360 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि यह यह चाल पाँच किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती तो वह उसी यात्रा में एक घंटा क्या कर लेता है, कम समय लेता है। तो रेलगाड़ी के पूछा है कि चाल ज्ञात कीजिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। तो रेलगाड़ी की चाल है ना, तो पहले मान लेंगे कि माना रेलगाड़ी की चाल, ठीक है, माना रेलगाड़ी की चाल, बहुत ही ज़्यादा सिंपल सवाल है। तो माना रेलगाड़ी की चाल को हम मान लेते हैं कि वो रेलगाड़ी की जो चाल है वो यक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। तो अगर रेलगाड़ी की चाल यक्स किलोमीटर प्रति घंटा है और दूरी तय करता है कितना, 360 किलोमीटर आपका क्या है, दूरी तय करता है, तो समय बराबर क्या होता है बताइए आप। समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। तो यहाँ समय निकल सकता है, तो समय कितना लगेगा, समय बराबर दूरी कितना है 360 और चाल है इसकी यक्स किलोमीटर प्रति घंटा, तो क्या हो जाएगा आपका 360 किलोमीटर प्रति घंटा क्या निकल जाएगा, इसका समय निकल जाएगा, ठीक है। फिर कह रहा है कि रेलगाड़ी की चाल अगर पाँच किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती तो रेलगाड़ी की नई चाल, ये तो रेलगाड़ी एक समान चाल से चल रही थी, रेलगाड़ी की चाल अगर पाँच किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया जाए तो लिखेंगे हम रेलगाड़ी की नई जो चाल होगी, रेलगाड़ी की नई चाल, तो कह रहा है कि अगर पाँच किलोमीटर प्रति घंटा अधिक कर दिया जाए, मतलब कि यक्स पहले यक्स थी, अब पाँच किलोमीटर प्रति घंटा अधिक कर देंगे तो हो जाएगा यक्स प्लस पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। तो चाल तो आपने बढ़ा दिया है, लेकिन दूरी तो आपका तीन सौ साठ ही रहने वाला है, तीन सौ साठ किलोमीटर। तो उस समय समय कितना लगेगा, तो समय बराबर क्या हो जाएगा, दूरी बटा समय, दूरी आपका तीन सौ साठ और समय और दूरी या चाल कितना है, नई चाल आपका है एक्स प्लस पाँच, तो इतना किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो आपका निकल जाएगा यहाँ से किलोमीटर, देखिए दूरी आपका किलोमीटर में होता है और ये आपका होता है किलोमीटर प्रति घंटा में। जैसे यूनिट की बात करें तो 360 किलोमीटर, आइए आपका जो होता है चाल, इसको लिखते हैं किलोमीटर प्रति घंटा, तो किलोमीटर से किलोमीटर घंटा कट जाएगा तो सिर्फ घंटा बढ़ जाएगा, तो ये हो जाएगा 360 बटे यक्स घंटा। यहाँ पे किसको समय लग गया, पहले समय लग रहा था, आइए इसको 360 किलो और यक्स चालीस की नई चाल क्या है किलोमीटर प्रति घंटा में, किलोमीटर से किलोमीटर कैंसिल हो गया, तो कितना आ गया 360 बटे यक्स प्लस पाँच घंटा, ठीक है। अब लगने लगा समय, तो अगर आप पहले की अपेक्षा एक घंटा कम समय लगा, तो एक घंटा कम समय का मतलब समझ रहे हैं कि हम 360 बटे एक्स में से क्या करेंगे, एक घंटा कम समय लग रहा है पहले की अपेक्षा, और बाद की जो समय है वो आपके तीन तीन सौ साठ बटे क्या एक्स प्लस पाँच है। कह रहा है कि पहले की अपेक्षा एक घंटा कम समय लगता है, मतलब अब समय इतना लग रहा था और पहले अब लग रहा था तीन सौ साठ बटे एक्स, तो पहले की अपेक्षा एक घंटा कम समय था, इसमें से एक घंटा हम क्या करेंगे, घटा देंगे, ठीक है। और यहाँ से आपका इक्वेशन बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ कुछ नहीं, तो एक मान लीजिए एलसीएम क्या हो जाएगा एक, एक्स इक्वल्स क्या तीन सौ साठ माइनस एक बाई एक्स में देंगे, एक्स गुणा एक में करेंगे तो एक्स आने वाला है, बराबर तीन सौ साठ बटे एक्स प्लस पाँच आ गया। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। चलिए तो ये हो जाएगा आपका तीन सौ साठ और माइनस के एक्स और बटे एक्स बराबर, एक बार उतार लीजिए फिर तिर्यक गुणा कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसकी गुणा गुणा इसमें, इसका गुणा इसमें कर लेते हैं, ठीक है। तो 360 गुणा एक्स में करेंगे तो 360 एक्स और माइनस एक्स में एक्स को गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर, फिर पाँच गुणा इसमें करेंगे तो कितना आ जाएगा अट्ठारह सौ और माइनस पाँच गुणा एक्स में करेंगे तो पाँच एक्स, अब बराबर तीन सौ साठ गुणा एक्स में करेंगे तो तीन सौ साठ एक्स आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ से करना क्या है आपको कि तीन सौ साठ एक्स से तीन सौ साठ एक्स कैंसिल कर दीजिए, बच जाएगा इधर माइनस के एक्स स्क्वायर बच जाएगा और प्लस कितना बच जाएगा अट्ठारह सौ और माइनस के पाँच एक्स इधर बच गया आपका जीरो बच गया, ठीक है। सिंपल क्लियर हो गया। अब करना हमको क्या है यहाँ पे कि सबको उधर साइड लेके चल जाइए, तो इधर बच गया जीरो बराबर माइनस एक्स स्क्वायर उधर ले जाएंगे तो प्लस एक्स स्क्वायर, माइनस पाँच एक्स उधर जाएगा तो प्लस के पाँच एक्स और प्लस अट्ठारह सौ उधर जाएगा तो माइनस अट्ठारह सौ, बात खत्म। तो इसको इधर लीजिए, इसको उधर लिख लीजिए, तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स और माइनस के अट्ठारह सौ बराबर जीरो। तो यहाँ से चार का नियम लगा दीजिए, हल हो जाएगा। तो ए बराबर कितना आ जाएगा यहाँ पे एक, बी बराबर कितना आ जाएगा पाँच और सी बराबर कितना आ गया माइनस के अट्ठारह सौ आ गया। तब इतना आ गया तो अब यहाँ पे नियम लगा देंगे सीधा चार नियम।
चलिए इतना आ गया। तो सीधाचार नियम क्या कहता है, यक्स बराबर माइनस बी और प्लस माइनस करड़ी में बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी बटे क्या होता है, टू ए है। अब लगा दीजिए नियम, तो हो जाएगा एक्स बराबर माइनस ऐसे रहेगा, बी की वैल्यू कितना है पाँच और प्लस माइनस करड़ी में बी स्क्वायर मतलब कि पाँच का होल स्क्वायर और माइनस चार गुणे ए मतलब एक और सी मतलब कितना हो जाएगा अठारह सौ और बटे में क्या हो जाएगा दो गुणे ए एक मतलब एक हो जाएगा। तो यहाँ से अगर यक्स की वैल्यू निकालूँ तो माइनस पाँच और प्लस माइनस करड़ी में कितना हो जाएगा पाँच के स्क्वायर पच्चीस, माइनस माइनस गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा प्लस, और यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका अट्ठारह, ठीक है, अट्ठारह चौक कितना होता है बहत्तर, तो अट्ठारह चौक बहत्तर सौ हो जाएगा पूरा, और बटे में दो गुणा एक में करेंगे तो दो आ जाएगा, ठीक है। अब ये हो जाएगा यक्स बराबर माइनस के पाँच और प्लस माइनस करड़ी में बहत्तर सौ में से पच्चीस अगर जोड़ देंगे तो हो जाएगा बहत्तर सौ पच्चीस और बटे में क्या हो जाएगा दो हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा यक्स बराबर माइनस के पाँच और प्लस माइनस बहत्तर सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है पचासी होता है, तो आ जाएगा प्लस माइनस पचासी और बटे में क्या आ जाएगा दो, तो प्लस माइनस एक लिखा हूँ यहाँ, इसको मिटा दीजिए, ठीक है। तो यक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस पाँच और प्लस माइनस पचासी बटे के दो आ जाएगा। तो एक बार पॉजिटिव लेने पर निगेटिव लेने पे, तो एक बार क्या लिखेंगे पॉजिटिव लेने पर, तो पॉजिटिव लेंगे तो क्या हो जाएगा यक्स बराबर माइनस के पाँच और प्लस के पचासी हो जाएगा और बटे में दो, तो हो जाएगा एक्स बराबर पचासी में से पाँच जाएगा तो अस्सी बटे दो, कैंसिल कर देंगे तो एक्स बराबर क्या आ गया चालीस। और एक बार हम क्या लेंगे निगेटिव लेने पे, क्या लेने पे निगेटिव लेने पे, तो निगेटिव लेंगे तो क्या हो जाएगा आपका एक्स बराबर माइनस के पाँच और माइनस के पचासी बटे दो हो जाएगा, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस के नब्बे बटे दो, कैंसिल होगा तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा पैंतालीस हो भी माइनस में, तो लंबाई कोई माइनस में होती नहीं है तो इसलिए एक्स बराबर चालीस लेंगे। हमसे एक्स बराबर चालीस ले लिए। हमसे पूछा क्या था रेलगाड़ी की चाल, तो रेलगाड़ी की चाल हमने क्या माना था, रेलगाड़ी की चाल हमने अभी क्या माना था यक्स किलोमीटर प्रति घंटा माना था, तो यक्स की जगह लिख देंगे चालीस, तो चालीस किलोमीटर प्रति घंटा रेलगाड़ी की क्या थी चाल थी। तो ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अब एक क्वेश्चन और बच जाता है एक टाइप का, अब इसके बाद पूरा का पूरा चैप्टर आप लोगों को क्या हो जाएगा क्लोज हो जाएगा, ठीक है। वो है मूलों की प्रकृति, क्या है मूलों की प्रकृति। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए मूलों की प्रकृति, मूलों की प्रकृति आपका डिनोट करती है विविधकर पे। विविधकर होता है हमारा डी स्क्वायर बराबर B square minus four A C, इसको हम बोलते हैं विविधकर, ठीक है। डी से बोलते हैं डिस्क्रिमिनेट होता है, डिस्क्रिमिनेट मतलब होता है विविधकर, विविक्तकर। तो विविधकर का फॉर्मूला क्या होता है डी बराबर B square minus four A C. देखिए अगर B square minus four C मतलब विविधकर अगर जीरो से बड़ा आ जाए, जीरो से बड़ा आ जाए या तो जीरो आ जाए, देखिए जीरो से बड़ा होना चाहिए, वैसे तो जीरो से क्या होना चाहिए बड़ा होना चाहिए।
अगर व्युत्कर हमारा जीरो से बड़ा आ जाए तो उस समय हम उसको बोलते हैं दो भिन्न वास्तविक मूल प्राप्त होगा, दो वास्तविक मूल प्राप्त होगा लेकिन दोनों अलग अलग होगा। लेकिन अगर विभेदकर किसके बराबर जाए, जीरो के बराबर आ जाए, तो वहाँ पे दो भिन्न वास्तविक मूल प्राप्त होगा, दो प्राप्त होगा लेकिन दोनों सेम होना चाहिए, दोनों सेम ही प्राप्त होता है। लेकिन विभेदकर अगर जीरो से छोटा आ जाए, छोटा का मतलब कब आएगा, जब विभेदकर हमारा ऋणात्मक में आ जाए, तो विभेदकर हमारा ऋणात्मक में आ जाता है तो उसमें कोई वास्तविक मूल नहीं होता है। यही विभेदकर की तीन कंडीशन होती है मूलों की प्रकृति पे, तीनों आपको याद होना चाहिए। अगर जीरो से अगर जीरो से बड़ा है विभेदकर तो दो भिन्न वास्तविक मूल, अगर जीरो के बराबर है तो दो भिन्न समान वास्तविक मूल होगा, अगर जीरो से छोटा है तो कोई वास्तविक मूल नहीं होगा, ठीक है। तो ये तीनों आपको कंडीशन याद होना चाहिए। चलिए इस पर क्वेश्चन किस प्रकार बनते हैं उसको हम देखते हैं। चलिए देखिए प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कह रहा है कि समीकरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस एक बटे तीन का पहले विभेदकर ज्ञात कीजिए। पहले इसका विभेदकर ज्ञात करना है और फिर बताइए कि मूलों की प्रकृति कैसी है। अगर इसकी मूलों की प्रकृति अगर वास्तविक होगी तो उन्हें ज्ञात कीजिए। तो मूलों की प्रकृति वास्तविक कब होता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पहले कि मूलों की प्रकृति इसका वास्तविक होता है कि नहीं होता है। तो सबसे पहले हम इसका विभेदकर निकालेंगे। तो तीन एक्स स्क्वायर माइनस के दो एक्स और प्लस एक बटे के क्या है, तीन बराबर जीरो। तो विभेदकर निकालने का मतलब कि डी का फॉर्मूला लगाएंगे, डी बराबर B square minus four A C है। इसके पहले हमें ए बी सी की वैल्यू चाहिए, तो ए बराबर क्या आ जाएगा, ए बराबर तीन, बी बराबर माइनस के दो और सी बराबर एक बटे तीन प्राप्त होगा। अब यहाँ पे डी बराबर लिखेंगे बी स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब कि माइनस के दो का स्क्वायर, फिर माइनस चार गुणे ए, ए मतलब तीन और सी मतलब एक बटे तीन, तीन से तीन क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो यहाँ डी बराबर क्या, माइनस दो का स्क्वायर करेंगे तो चार और माइनस यहाँ पे तीन, ठीक है। तो डी बराबर यहाँ पे क्या आ जा रहा है, तो अरे तीन कह रहा हूँ, चार को गुणा एक में होगा तो चार तो होगा यहाँ पे चार, तो चार में से चार जीरो। अगर डी बराबर जीरो आ गया तो हमने कहा था कि देखिए डी बराबर जीरो यहाँ पे अगर आ गया तो यहाँ पे प्राप्त होगा। देखिए हमने कहा कि B square minus four four A C अगर जीरो प्राप्त हो जाता है तो दो भिन्न समान वास्तविक मूल होगा। तो देखिए यह आपका दो भिन्न समान वास्तविक मूल होगा, तो डी बराबर जीरो हो गया तो इसका वास्तविक मूल निकलेगा, तो निकलेगा तो पहले चलिए उसको निकालते हैं, ठीक है। तो वास्तविक मूल निकलेगा किससे, तो सीधा चार नियम से। तो सीधा चार नियम लिए लगाएंगे यक्स बराबर माइनस बी प्लस माइनस करड़ी में बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी और बटे में क्या होता है, टू ए होता है। तो यहाँ से निकलेगा यक्स बराबर माइनस बी का वैल्यू कितना आया था, तो बी का वैल्यू माइनस दो आया था, तो माइनस दो और प्लस माइनस करड़ी में B square minus four A C, यहाँ तक की वैल्यू क्या आया है, जीरो आया है, तो यहाँ तक वैल्यू डायरेक्ट जीरो लिख दूंगा और बटे दो गुणे ए, ए का वैल्यू कितना आया है, तो ए का वैल्यू आपका तीन आया है, ठीक है। अब देखिए यक्स बराबर माइनस बी माइनस कैंसिल तो दो हो जाएगा प्लस और प्लस माइनस जीरो को जीरो को मूल जीरो ही होता है बटे दो तिहाई छः, तो ये हो जाएगा आपका एक्स बराबर, ठीक है, दो और दो का प्लस लीजिए चाहे माइनस लीजिए तो आपका जीरो ही आने वाला है, क्योंकि अगर यहाँ पे प्लस लूँगा तो दो में जीरो जोड़ूंगा तो दो ही आएगा, बटे में छः, तो दो तीन छः, एक बटे तीन आ जाएगा। और माइनस में ले लेता हूँ, ये प्लस लेना हूँ, ठीक है, माइनस भी अगर मैं ले लूँ तो दो में से माइनस जीरो जाएगा तो दो ही आएगा, बटे में छः, तो दो तीन छः। देखिए दोनों वास्तविक मूल समान हो रहे हैं कि नहीं, ये भी एक बटे तीन आ रहा था, ये भी एक बटे तीन आ रहा है, ठीक है, मतलब हमारा क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा सही है, जैसे बोला था वैसे हमने कर रखा है इसको। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। प्रश्न वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्लियर। देखिए दो वास्तविक समान मूल आ रहा है ना, अगर व्युत्कर जीरो आता है तो दो वास्तविक जो मूल आता है दोनों वास्तविक मूल आपका समान आ गया। देखिए एक बटे तीन, एक बटे तीन आ गया, ठीक है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को। आई होप क्लियर हो गया होगा ये प्रश्न। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न। चलिए देखिए सबसे पहले देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है कि द्विघात समीकरण इतना का पहले व्युत्कर ज्ञात कीजिए, फिर मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए। तो चलिए पहले व्युत्कर ज्ञात कर लेते हैं। व्युत्कर बराबर क्या होता है, डी स्क्वायर बराबर, अरे डी बराबर B square minus four A C. तो यहाँ ए बराबर क्या आ जाएगा दो, और बी बराबर क्या आ जाएगा माइनस के चार, और सी बराबर क्या आ जाएगा तीन। यहाँ से निकल के आप रख दीजिए, तो डी बराबर बी, बी मतलब कि माइनस चार का हो जाएगा होल स्क्वायर, फिर माइनस चार गुणे ए, ए का वैल्यू क्या है दो और सी का वैल्यू क्या है तीन। तो डी बराबर माइनस चार का क्या हो जाएगा प्लस सोलह और माइनस चार दूनी क्या आठ के चौबीस, और डी बराबर क्या आ जाएगा यहाँ पे माइनस के आठ। तो देखिए डी बराबर माइनस आठ आ गया, मतलब कि डी का जो वैल्यू है वह छोटा आ गया किससे, जीरो से, और जब डी का वैल्यू जीरो से छोटा आ जाता है तो इसका कोई वास्तविक मूल नहीं होता है, आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो अतः इसका कोई वास्तविक मूल नहीं होगा, अतः कोई वास्तविक मूल नहीं होगा, क्योंकि डी जो है वह जीरो से छोटा आ गया तो कोई वास्तविक मूल नहीं होगा। तो इस तरह का प्रश्न आपको एग्जाम में पूछेगा, ठीक है, और आराम से चाहेंगे तो इसको कर लीजिएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है। चलिए आई होप आपको ये प्रश्न क्लियर हो गया होगा, कोई भी डाउट आप लोगों को इस प्रश्न में नहीं होगा, ठीक है। तो जितने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हम सारे क्वेश्चन आप लोगों को इंक्लूड करके आप लोगों को सारे क्वेश्चन हमने बता दिया इसमें। आई होप सारे क्वेश्चन क्लियर भी हो गए होंगे अच्छे तरीके से, कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी वीडियो आपको कैसी लगी बताइए, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलेंगे एक प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।